हेलो दुए अज़ बात करें दोस्ते एवी अक्स या लाइफ सेहर के बारे में तो क्या दुश्वों सेहर को खरीदना चाहिए सेल करना चाहिए फिर होल्ड करना चाहिए बैसिकली जितना भी कॉसन है तो आज मैं आपको सब्सक्राइब करूँ अज़ वीडियो में तो आप मैंने बोला था कि एक से लाइफ सेर का जो प्राइज है लगबक आर्ट रुपे फिप्टिवान पैसे हैं लगबक 38 पैसे का लवर शेट गया है और 4.27 परसन का ट्रेडिंग काफी कम है जैसे मैंने बोला था कि मंडे तक में इसकी प्राइस लोवर से जाने के नीची जाने चांसिस काफी डबने हुए है और आज बएए और जब से बाजार रुपे है ता प्राइज 8 रुप्या 40 पैसे था अपर शेट था 8 रुपै तर्फे 69 मार्च अच्छा ग्रोथ है फिर मार्केट डाउन है तो फिलाल दोस्तों आपको क्या कुछ करनी चाहिए एक घंड़ कर चाहूंगा कि दोस्तों आज सपोर्ट लगबग 6 रुपय का सपोर्ट में नीचे नहीं जाएगा पूरे महने में और दोस्तों पूरे सपोर्ट की बात करें तो चार रुपय का बड़े सपोर्ट सब्सक्राइब नीचे जाएगा नहीं लगता कि उतना जल्दे नीचे जाएगा तो फिलाल दोस्तों अगर आप सब्सक्राइब करते हैं उनको दोस्तों भारी नुकसान हो सकता है तो आप चाहिए सेल आउट कर जक्तों जो लॉंग टेम इन्वेस्टर है उनको थोड़ा बहुत होगा क्योंकि लॉंग टो इन्वेस्टर आपको चांस काफी जादा आपको प्रॉफिट देगा लेकि तो आपको ज्यादा प्रॉफिट तो होगा नहीं आपको सेल कर देना चीए मैं आपको यहीं बोलूगा थोड़ा बहुत आज ट्रेडिंग वलूम ज्यादा अपडेट नहीं ठीक है आप इतक मार्केट क्लोज नहीं हुआ जाम इसका ट्रेडिंग अपडेट देख पोगो लेकिन चेला का ट्रेडिंग वलूम ता 11 फरवरी का लेकिन दोस्तों आज अगर बाइर सेलेस के अगर बात करें एक से लाइफ सेरके तो जो बायर सेलेस आपको देखनों को मिले गए काफी सौकिंग होगी क्योंकि जो बायर्स है एट्टीन लेक्ट हट्टी सिक्स ताउज मतलब आज एटी परसंट लोगों ने मार्केट में बाय किया है तो मतलब दोस्तों बायर्स का अमाउंट काफी ज़्यादा सेलेस से ठीक है तो आपको बाय करने चाहिए लॉंग टम इन्वेस्टर मैंने बोला था सौट टम इन्वेस्टर अपना सेल आउट करेंगे मैंने अरेडी बोला था इसलिए आपको लॉंग टम में देखना चाहिए सोट